नमस्ते, amita.shankar के किचन में आपका स्वागत है। मैं अमिता आज आपके लिए लेके आई हूँ bread pakoda, जो कि मैं बनाऊँगी बहुत ही अलग तरीके से। हम स्टफिंग वाले बनाएंगे, पनीर स्टफिंग करके, जो कि खाने में बहुत ही लजीज और मज़ेदार लगेंगे आपको। ये देखिए एकदम बड़े-बड़े हैं, एक खाएंगे आपको मन नहीं भरेगा, पेट भर जाएगा पर मन नहीं भरेगा, इस तरह का ये है। तो चलिए बनाने के लिए हम सबसे पहले तैयारी करेंगे। ये देखिए इस तरह से आप सर्व करिए, चीज़ सॉस डाल के, अब मज़ेदार लग रहे हैं ना। तो चलिए अब तैयारी करते हैं हम इसके लिए। सबसे पहले हम घोल तैयार कर लेंगे बेसन का, ताकि वो थोड़ा सा भीग के रहेगा तो अच्छी इसमें आएगी। तो मैं इसमें थोड़ा सा दही ऐड करूँगी, 2 से 3 चम्मच के करीब मैं दही ऐड करूँगी, जिससे कि उसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा इसका। तो इस तरह से हम थोड़ा सा दही ऐड करेंगे इसमें। इसे अच्छी तरह से हम विस्कर से फेंट लेंगे अच्छी तरह से। अब हम इसमें कुछ बेसन ऐड करेंगे और कुछ मसाले। ये मैं 2 से 3 चम्मच के करीब बेसन ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से लें जितनी आपको बनानी है। तो मैं यहाँ 3 से 4 चम्मच ले रही हूँ। ये 2 चम्मच चावल का आटा ले रही हूँ। चावल का आटा लें आप, जो कि इससे क्रिस्पी बहुत अच्छी होगी। ये आधा चम्मच के करीब kali mirch पाउडर, आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, आधा चम्मच के करीब jira powder, 1 चम्मच के करीब lal mirch डालें। अगर आपको तीखा पसंद ना आए तो ना डालें। और आधा टेबल स्पून के करीब ajwain डालें, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और पचने में भी सुविधा होगी। तो इस तरह से हम सारे मसाले डाल के इसमें अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे, जो कि ना गाढ़ा हो घोल, ना ज़्यादा पतला हो, ताकि हम इसे जब ब्रेड इसमें डिप करें तो उसमें एब्जॉर्ब हो जाए। इस तरह के हम घोल तैयार करेंगे। तो इस तरह से इसे थोड़ी देर अच्छी तरह से इसे फेंट लें थोड़ी देर तक, ताकि एक भी लम्स ना रहे और अच्छी तरह से मसाले हल्दी सारे कुछ मिक्स हो जाए। तो इस तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब मैं आधा चम्मच के करीब कसूरी मेथी डाल रही हूँ, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। थोड़ी सी कसूरी मेथी, मेरे हल्दी थोड़ी कम लग रही थी इसलिए मैंने थोड़ी सी और डाल ली। तो इस तरह से आप इसे अच्छी तरह से आप मिक्स कर लें। अब इसे रेस्ट के लिए छोड़ दें, ताकि ये भीग के रहेगा तो अच्छी आएगी। तो अब हम तैयारी करते हैं पनीर के लिए। तो मैं ये पनीर पैकेट वाले पनीर ले रही हूँ, इसे ट्रायंगल में कटिंग कर ली हूँ। जिस तरह से हम ब्रेड की कटिंग करेंगे तो उस तरह से मैं इसे भी कटिंग कर ली हूँ। तो इस तरह से ट्रायंगल कटिंग करके इसमें नमक kali mirch को छिड़क के थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे, ताकि पनीर में एब्जॉर्ब करे तो फीका फीका सा ना लगे अंदर में। तो इस तरह से हम इसे पलट के भी हम डाल लेंगे kali mirch और नमक को, और इसे छिड़केंगे, जिससे कि इसमें नमक और kali mirch का टेस्ट एब्जॉर्ब हो जाए और हमें खाने में बहुत ही अच्छा अंदर से टेस्ट आए, फीका फीका ना लगे। तो इस तरह से छिड़क के दोनों साइड से हम इसे भी रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। कम से कम जब तक तैयारी करेंगे तब तक ये एब्जॉर्ब हो जाएगी उतनी देर में। तो चलिए अब हम तैयारी करते हैं स्टफिंग के लिए। इसे मैंने रेस्ट के लिए छोड़ दिया है।
तो अब हम तैयारी करते हैं आलू की। तो सबसे मैंने पहले मैं एक कढ़ाई ले रही हूँ, मैं यहाँ सरसों के तेल ले रही हूँ, आप चाहे तो कोई भी कुकिंग Oil ले सकते हैं। तो मैं दो चम्मच के करीब Oil डाल रही हूँ इसमें। ये एक चम्मच के करीब मैं जीरा डाल रही हूँ, साबुत जीरा। इसे जब जीरा पक जाए तो इसमें दो hari mirch डाल रही हूँ। आपको तीखा कम पसंद है तो कम कर सकते हैं। और ये मैं डाल रही हूँ अदरक कद्दूकस करके। अगर आप लहसुन खाते हैं तो आप लहसुन अदरक का पेस्ट डाल सकते हैं। मैं यहाँ बगैर लहसुन प्याज के बना रही हूँ। तो अगर आप प्याज भी डालना चाहते हैं तो चॉप करके डाल सकते हैं इसमें। तो इस तरह से हम हल्दी भी डाल लेंगे तेल में ताकि कच्चापन ना लगे और इससे कलर भी अच्छा आएगा हमारे स्टफिंग का। तो इस तरह से हम हल्दी भी तेल में डाल देंगे जिससे कि ये पक जाए, कच्चा ना लगे। तो इस तरह से हम इसे पहले हल्दी को पका लेंगे। अब हम इसमें ये आलू मैंने बॉईल करके चूर के रखी हूँ इसे मैसर से। ज़्यादा बारीक नहीं की हूँ ताकि हमें थोड़ा दरदरा भी रहे इसमें या थोड़ी बारीक भी रहे। इस तरह की हमें फीलिंग बनानी है, पूरा मैश नहीं करना है। तो इसे हल्के से मिक्स कर लेंगे हम अच्छी तरह से पहले तेल के साथ थोड़ी सी। अब इसमें थोड़ी सी नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार। मैं आधा चम्मच के करीब नमक ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। आधा चम्मच के करीब मैं Lal mirch पाउडर ले रही हूँ। अगर आपको तीखा नहीं है पसंद है तो मत लें। आधा चम्मच के करीब मैं jira powder ले रही हूँ। इस तरह से सारे मसाले को हम मिक्स करेंगे इसमें। तो इस तरह से मिलाते हुए हल्की आलू को दबाते हुए हम मिक्स करते जाएंगे। अब हम डालेंगे ये Hara dhaniya। Hara dhaniya मैं ज़्यादा डाल रही हूँ, अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच के करीब इसमें थोड़ी सी Garam masala डालें और थोड़ी सी अगर आपको पसंद है चाट मसाला तो डाल सकते हैं, नहीं पसंद है तो ना डालें, क्योंकि किसी को खट्टा पसंद होता है, किसी को नहीं भी पसंद होता है। तो आपको पसंद है तो डालें, ना पसंद है तो ना डालें, ठीक है। तो इस तरह से हम इसे हमारी स्टफिंग तैयार है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे, तब तक हम ब्रेड की तैयारी कर लेते हैं। तो ये मैं ब्रेड ले रही हूँ, मैं ये ब्राउन वाइट ब्रेड ले रही हूँ, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। तो मैं इसे ट्रायंगल में कटिंग कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से साइज़ को इधर से भी छोटे भी बना सकते हैं। मैं बड़ी बड़ी बना रही हूँ क्योंकि मुझे बड़ी अच्छी लग रही है देखने में, इसलिए मैं बड़ी बड़ी बना रही हूँ। इस तरह से हम ट्रायंगल में से कटिंग कर लेंगे सारे कटे जितने आपको बनाने हैं। देखिए इस तरह से ब्रेड को कटिंग कर लें अच्छी तरह से। तो ये हमारे ब्रेड कटिंग हो चुके हैं। तो अब हम स्टफिंग तैयार करते हैं। तो तब तक हमारा आलू भी ठंडी हो चुकी है, ये देखिए, और हमारा Paneer भी एब्जॉर्ब हो चुका है। तो अब हम इसमें सबसे पहले आलू को इसमें ब्रेड में हम लगाएंगे। आप हाथों से लगाएं या चाकू से लगाएं, किसी चीज़ से भी आप लगा सकते हैं। आप अपने सुविधा के अनुसार जैसे भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से आलू को पहले वन साइड ब्रेड में लगाएं। इस तरह से देखिए दबाते हुए आप लगाते जाएं इसे कॉर्नर तक, जहाँ तक ब्रेड है सारे में लगाएं।
अब दूसरे साइड भी आप लगा लें इसमें आलू को, ताकि दोनों में टेस्ट बरोबर आए इसमें। तो इस तरह से हम दोनों साइड को आलू को लगा लेंगे इसमें। देखिए इस तरह से आलू आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको कम पसंद है तो कम डालें। तो इस तरह से हम आलू को डालेंगे। ये बीच में इस तरह से पनीर ट्रायंगल बनाई थी मैं, इसलिए कि इसे इस तरह से डालूँगी और इसे इस तरह से मैं दबा के इसे बंद कर दूँगी। ये देखिए इस तरह से ये बंद हो चुका है। साइड से हम दबा देंगे सारे आलू के स्टफिंग को। तो ये इस तरह से आपको जितने बनाने हैं आप इकट्ठे तैयार कर सकते हैं या एक एक करके भी फ्राई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे तैयार कर रही हूँ। ये देखिए इस तरह से दो पीस तैयार कर रही हूँ पहले, उसके बाद मैं फ्राई करके दिखाऊँगी आपको, बाकी मैं बाद में तलूँगी। तो इस तरह से आलू लगाएंगे, इस तरह से स्टफिंग पनीर डालेंगे, दूसरे साइड भी आलू हम लगाएंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से आप लगाएं इसे और ये इस तरह से इसे बंद कर दें। तो इस तरह से ये क्या अंदर पनीर भी रहेगा, हमें सर इसमें पनीर का भी टेस्ट आएगा और हमारे आलू का भी टेस्ट आएगा और ब्रेड पकौड़े का। तो ये ब्रेड पकौड़ा हो गया। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो इस फ्राई करने के लिए मैं यहाँ oil रख रखी हूँ पहले से गर्म होने के लिए। तो oil गर्म हो चुका है। तो इस तरह से हम देखिए घोल में इसे डिप कर लेंगे पहले ब्रेड को और इस पे तेल में हम डाल देंगे। ये बहुत बड़ी सी है थोड़ी सी, तो इसलिए डिप होने में थोड़ी सी कम हो रही है। मैं कम तेल डालती हूँ क्योंकि तेल जल जाता है तो फिर उससे स्मेल आने लगती है, इसलिए मैं कम तेल यूज़ करती हूँ। मैं पहले भी बताई थी। तो इसलिए जब तक हमारा ब्रेड पकोड़ा फ्राई हो रहा है तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर यूट्यूब में देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल का घंटा भी जरूर दबाएं जिससे कि मेरी कोई भी वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो करें और हमें शेयर भी करें, लाइक शेयर भी करें ताकि मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा दूर तक पहुंचे। और हमारी रेसिपी कैसी लगती है, अच्छी लगती है तो आप मैसेज करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगती है। अच्छी लगती है तो भी आप बता सकते हैं, ना अच्छी लगती है तो भी आप बता सकते हैं। तब तक हमारा ब्रेड पकौड़ा देखिए तब तक फ्राई हो चुका है। जब तक आपने सब्सक्राइब किया तो इस तरह से हमारा ब्रेड पकौड़ा देखिए फ्राई हो चुका है। आप किनारे से तेल निकालते हुए इसे निकालेंगे और ये देखिए अब कितना मस्त बना हुआ है। अब इसे हम कटिंग करके दिखाते हैं आपको। कुरकुरा है, अंदर से स्टफिंग भरा है, अंदर से मसालेदार टेस्ट भी है, ये सारे फ्लेवर इसमें आपको मिलेंगे। अब इस तरह से इसे कटिंग करिए। ये देखिए मैं कटिंग करके दिखा रही हूँ, ये कितना मस्त है, खा के आप मस्त हो जाएंगे। तो खाइए और मस्त एंजॉय कीजिए। Thank you watching my video. Bye bye, take care.